आपका घर हो, दुकान हो या मकान हो, एक छोटी सी बड़ी समस्या अक्सर हमारे सामने आती है। मैं छोटी सी बड़ी इसलिए कह रहा हूं कि समस्या बिल्कुल छोटी सी है, परंतु वो कई बार बड़ी बन जाती है क्योंकि वो कई बड़े कामों को अटका देती है। याद कीजिए आपका वो दिन जिस दिन आपको किसी डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना था, फोटो को प्रिंट करना था जो आपके मोबाइल में तो था, परंतु आप उसको प्रिंट करने के लिए घूम रहे थे ऐसे लैपटॉप या कंप्यूटर के लिए जो किसी प्रिंटर के साथ अटैच हो और आप उसको प्रिंट कर पाएं, या आपको उसको प्रिंट लेने के लिए उस डॉक्यूमेंट का या आपके फोटो का आपको किसी शॉप के ऊपर जाना पड़ता था। इसके अलावा कई बार ऑफिस में या ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स जब आपको प्रिंट करने होते हैं तो आपको आपके मोबाइल के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं उनको आपको किसी तरीके से पहले लैपटॉप के अंदर ट्रांसफर करना पड़ता है और फिर उसको जाके प्रिंट करते हैं। परंतु सबसे बड़ी समस्या तब आती है जब कभी आप ऐसी जगह पे होते हैं जहां पे प्रिंटर तो है, परंतु वो प्रिंटर किसी ऐसे कंप्यूटर के साथ कनेक्ट है जहां पे आप अपने मोबाइल से उस कंप्यूटर के अंदर डाटा ट्रांसफर नहीं कर सकते, फोटोज या डॉक्यूमेंट आप ट्रांसफर नहीं कर सकते। इसके लिए मैंने कई बार लोगों को देखा है कि वो अपने मोबाइल से ईमेल करते हैं, फिर ईमेल उस कंप्यूटर के अंदर ओपन करते हैं, या फिर वो व्हाट्सएप के माध्यम से या और कई तरीके से कैसे जैसे तैसे भी करके प्रिंटिंग करते हैं। बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा दिक्कत वाला काम है। मन तो आपका भी दुखता होगा जब आपको इस तरह का काम करना पड़ता है। तो आज इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी मोबाइल से, नया हो या पुराना हो, किसी भी प्रिंटर पर आसानी से प्रिंट कर पाएंगे। तो without further ado let's get start. सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमें चाहिए क्या। तो बेसिकली आपको दो चीजें तो चाहिए ही चाहिएगी, एक प्रिंटर और दूसरा आपके पास जो आपका स्मार्टफोन है। मैं नया पुराने की बात नहीं कर रहा यहाँ पे, किसी भी टाइप का कोई भी स्मार्टफोन है, प्रिंटर जहां पे आप जाएंगे उसका इस्तेमाल करें। वो प्रिंटर घर का हो, ऑफिस का हो, दुकान का हो या मकान का हो, वो उसकी स्थिति के ऊपर निर्भर करता है। मोबाइल आपकी जेब में है तो आपके मोबाइल की ये फंक्शनैलिटी एक इस छोटे से 10-20 रुपए के डिवाइस के कारण अटकी हुई थी। ये क्या है आप देख चुके होंगे, ये एक OTG ड्राइव है। ये जो ऊपर वाला हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है ये आपके मोबाइल के अंदर लगेगा और दूसरी तरफ उसके प्रिंटर की केबल लगेगी, ये जुड़ेगा। तो इस छोटे से डिवाइस की आपको रिक्वायरमेंट है। इस वीडियो के अंदर जब हम काम करेंगे, बात करेंगे, तो उस दौरान मैं इस डिवाइस का उपयोग करूंगा। ये भी एक OTG ड्राइव है, OTG है। इसके आप इस तरफ से मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे पीसी के अंदर कनेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे आप चाहें तो यूएसबी पोर्ट है, ये मेमोरी कार्ड है, कई सारे हैं, वो मैं इसके लिए अलग से आपको बताऊंगा। ये जो दोनों डिवाइस हैं, इन दोनों डिवाइस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, वहां से आप परचेज कर सकते हैं इसको। और हाँ, एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपको ये चेक करना है कि आपके मोबाइल की जो पोर्ट है वो micro USB है या यूएसबी टाइप सी है।
ये जो पोर्ट आपको दिखाई दे रही है ये USB टाइप सी पोर्ट है। इसके दोनों सिरे गोल होते हैं, इसको आप चाहे किसी भी तरफ के तरफ से लगाएं, मोबाइल के अंदर आसानी से ये लग जाता है। और माइक्रो के अंदर एक तरफ फ्लैट मिलेगा, एक तरफ घूमता हुआ मिलेगा, वो आपको अच्छे से पता है। जब आप मोबाइल यूज करते हैं चार्जिंग के लिए तो उस दौरान आपको जो केबल यूज करते हैं वो माइक्रो या यूएसबी टाइप सी कोई भी हो सकती है, आप उसी के अकॉर्डिंग आपका otg adapter आप खरीद लें। ये दस बीस रुपए का मिलेगा। लिंक मैंने बताया है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएंगे, वहां से आप इसको परचेज कर सकते हैं। आपके मोबाइल के अंदर कोई भी डॉक्यूमेंट है, ईमेल है या फोटोज़ आप प्रिंट करना चाहते हैं, वो सारे आप प्रिंट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की आवश्यकता पड़ेगी और वो एप्लीकेशन है PrinterShare. PrinterShare को आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। ये भी पेड और फ्री दोनों वर्जन में मिलती है। आप पहले फ्री यूज करके देखें और अगर आपको फ्री ठीक लगे तो इसको परचेज कर लें। तो मेरे ख्याल से क्योंकि मैंने इसको परचेज कर रखा है, आप भी परचेज कर सकते हैं यहाँ पे। अगर आप फंक्शनैलिटी चाहते हैं, इट्स ऑन यू, आप चाहें तो परचेज करें, ना चाहें तो फ्री वर्जन भी काम करता है, ठीक ठाक काम कर लेता है। कुछ प्रिंटर्स के साथ नहीं होता तो वहां पे कोई समस्या ही नहीं है, इतने प्रिंटर्स आमतौर से हमें यूज ही नहीं करने होते, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप कीमत देख लें उसकी, अगर आपको ठीक लगता है तो आप परचेज कर लें। इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेने के बाद हमें प्रिंटर को मोबाइल के साथ जोड़ना है। यहाँ पे प्रिंटिंग के लिए मैं इस टाइप के otg adapter का उपयोग कर रहा हूँ। आप चाहें तो ये यूज कर लें या इसके अलावा जो दूसरा otg adapter, सारे के लिंक मैंने दिए हैं वो सारे आपके लिए काम करेंगे। किसी भी टाइप के अडैप्टर को आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस अडैप्टर के अंदर एक तरफ USB टाइप सी पोर्ट है और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं USB टाइप ए पोर्ट है। इस USB टाइप ए पोर्ट को जब हम ओपन करते हैं तो उसी के अंदर micro USB पोर्ट भी निकलती है। आप इसको किसी भी मोबाइल से, लगभग हर तरह के मोबाइल या कंप्यूटर के साथ ये कनेक्ट हो सकता है। इसी वजह से मैंने इसको परचेज किया है। इसके अंदर card reader के फंक्शन भी हैं। अगर आप डायरेक्ट कार्ड से प्रिंटिंग करना चाहते हैं, आपके मेमोरी कार्ड के अंदर फोटोज़ हैं या डॉक्यूमेंट्स पड़े हैं या पेन ड्राइव के अंदर पड़े हैं, उसको भी आप प्रिंट करना चाहते हैं तो उसके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि इसके अंदर आपका पेन ड्राइव भी लग सकता है। इसके अंदर एक पोर्ट पेन ड्राइव के लिए भी है, तो उसके लिए आप इस तरह के otg adapter को परचेज कर सकते हैं। अदरवाइज आपको सिर्फ मोबाइल से डायरेक्ट ही प्रिंट करने हैं तो आप वो बीस तीस रुपए वाला otg adapter भी परचेज कर सकते हैं। सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में हैं, वहां से आप परचेज कर लें। अब इसके अंदर कनेक्ट करने के लिए आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल के अंदर USB टाइप सी पोर्ट है, तो मैं USB टाइप सी पोर्ट के अंदर जो अडैप्टर का टाइप सी पोर्ट है वो इसके अंदर इंसर्ट करूंगा। आपको अब ये फंक्शनैलिटी देखनी है कि आपके मोबाइल के अंदर otg enabled है कि नहीं है। अगर नहीं है तो आप सेटिंग्स में जाके otg को अनेबल कर लें।
अदरवाइज कई सारे मोबाइल फ़ोन ऐसे हैं जिसमें ये बाय डिफ़ॉल्ट एनेबल्ड आता है। नेक्स्ट स्टेप में हमें अब मोबाइल की जो एप्लीकेशन है, मोबाइल के अंदर प्रिंटर शेयर की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है। उसको ओपन करने के बाद जो नीचे ऑप्शन सबसे नीचे आपको दिखाई दे रहा है प्रिंटर का, यहाँ पे सिलेक्ट प्रिंटर लिखा हुआ है। यहाँ से आपको सिलेक्ट प्रिंटर के ऊपर जाके प्रिंटर को सिलेक्ट करना है। तो देखिए प्रिंटर को सिलेक्ट जैसे ही आप करते हैं तो यहाँ पे कई तरह की ऑप्शंस आपको दिखाई देती हैं। Near by wifi printer, USB printer, Bluetooth printer, Google printing और रिमोट प्रिंटर्स। तो यहाँ पे ये कई सारी फीचर्स इसके अंदर आपको दिखाई देंगी। इनमें से आपको अगर आप यूएसबी के थ्रू, मैंने बताया है ये एप्लीकेशन बड़ी काम की है, यहाँ पे आप डायरेक्ट यूएसबी के थ्रू कर रहे हैं, अदरवाइज आप चाहें तो वाईफाई के थ्रू, google cloud printing भी यहाँ पे आप उपयोग कर सकते हैं। तो इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा कि अगर आप cloud printing का उपयोग कर रहे हैं तो कंप्यूटर या और किसी जगह से भी cloud printing के अल्टरनेट आपके लिए क्या हो सकते हैं। ये एप्लीकेशन भी एक अच्छा अल्टरनेट है उसके लिए। तो यहाँ पे तो क्योंकि आपकी फंक्शनैलिटी ही इतनी हो जाएगी, आपको cloud printing की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जहां पे जाएं आपके साथ otg adapter होगा ही, लगाएं और प्रिंटिंग कर दें, जरूरत ही नहीं है इस तरह की। फिर भी अगर आपको करनी है तो उसके लिए मैं एक और सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर मैं cloud printing का सॉल्यूशन बताऊंगा कि cloud printing के लिए आप उसके अल्टरनेट के रूप में किस चीज़ को उपयोग कर सकते हैं। तो जैसे ही आप otg adapter के थ्रू प्रिंटर को कनेक्ट करेंगे तो एक ये पॉपअप विंडो इस तरह की ओपन होके आएगी जिसमें आपको प्रिंटर का नाम दिखाई देगा। तो इसका मतलब आपका डिवाइस, आपका जो प्रिंटर है वो मोबाइल के साथ कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है, ऑलवेज सेलेक्ट कर देना है। उसके कारण आपके साथ जब भी प्रिंटर आप इस मोबाइल के साथ कनेक्ट करोगे वो तुरंत एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखिए इसमें ड्राइवर्स के लिए पूछता है। अगर ये प्रिंटर आपका, इसको पता चल गया उसके ड्राइवर हैं स्पेसिफिक, तो ये उसके ड्राइवर डाउनलोड करेगा। अदरवाइज जेनरिक भी दिखाता है तो आपको कोई समस्या नहीं है, आप इसके जो भी ड्राइवर है वो डाउनलोड कर लीजिए। वो चार पाँच छः बारह तेरह एम बी कुछ भी हो सकता है, छोटी सी फाइल होती है, वो डाउनलोड कर लेगा। अब आप इसको डाउनलोड होते ही ये ऑप्शन दिखाएगा प्रिंट टेस्ट पेज। तो यहाँ पे प्रिंट करके देख लीजिए। जैसे ही टेस्ट पेज के प्रिंटिंग करते हैं तो चलिए देखते हैं प्रिंटर के ऊपर। ये देखिए प्रिंटर के ऊपर जो रेड कलर की बत्ती आ गई, क्योंकि मैंने अभी तक पेज नहीं लगाए हुए थे, प्रिंटर तो कनेक्ट कर दिया, पेज लगाने रह गए, अभी लगा देता हूँ। पेज लगाने के बाद आपको ये बटन प्रेस करना पड़ता है इस प्रिंटर के ऊपर, तो वो भी कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रिंटिंग होनी स्टार्ट हो गई है, पेज आ रहा है। आजा भैया आजा जल्दी आ। और इंकजेट प्रिंटर है, क्योंकि इंकजेट प्रिंटर में थोड़ी सी स्पीड स्लो रहती है, बट फिर भी प्रिंट कर रहा है। देखेंगे इसकी क्वालिटी कैसी आ रही है। तो देखते हैं ये आ रहा है, आ गया आपका प्रिंटर के अंदर से पेज प्रिंट होके कलर्ड पेज, और जो क्लैरिटी है मुझे बिल्कुल अच्छे से साफ़ सुथरी दिखाई दे रही है।
और आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने एक अच्छा सा प्रिंट यहाँ पे निकाल के दे दिया है। ये तो था टेस्ट प्रिंटर। अगर आप किसी डॉक्यूमेंट को चाहें, किसी भी फोटो को चाहें, तो यहाँ पे कई सारी ऑप्शंस आपको मिलती हैं। आप फोटोज करना चाहें तो गैलरी के ऊपर जाएं, किसी भी फोटो को सिलेक्ट करें और शेयर विद printer कर दें या इस printer के साथ प्रिंट करें। या आप गैलरी में भी डायरेक्ट जाके आप किसी भी फोटो को लॉन्ग प्रेस करते हैं, जैसे आप व्हाट्सएप के ऊपर शेयर करते हैं या और दूसरी मेल्स वगैरह के अंदर शेयर करते हैं, तो वहां से भी आप डायरेक्ट प्रिंट कर सकते हैं। शेयरिंग में आपको PrinterShare का ऑप्शन दिखाई देगा, उसको सिलेक्ट करें, पेज सिलेक्ट करें और प्रिंट कर लें। तो I think it was the easiest one. मुश्किल से दो मिनट का काम है, आप भी करके देखें और मुझे बताएं यहाँ पे नीचे कमेंट्स में कि इससे आपको कितना इफेक्टिव लगा। क्योंकि ये इस वीडियो को मैंने इसीलिए बनाया कि बहुत सारे दोस्तों को, मित्रों को मैं पहले बता चुका हूँ इस तरह की जो सोल्यूशन था वो, और वो इस चीज़ से प्रिंट कर रहे हैं और उनका जो रेस्पॉन्स है उनको देखते हुए ही मुझे लगा कि आपको भी ये वीडियो बना के ज़रूर बताया जाना चाहिए। तो I think आपको अच्छा लगे तो आप नीचे कमेंट्स के अंदर लिखना और अपने सभी मित्रों के साथ शेयर ज़रूर करें। आपका एक लाइक और एक शेयर मोटिवेशन देता है इस तरह के काम करने के लिए। आपकी हेल्प अगर हो सके मेरे से तो वो मैं कोशिश कर रहा हूँ। हाँ, तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपको अच्छा लगे तो। नहीं अच्छा लगे तो आप डिसलाइक कर दें और एक कोशिश करें कि नीचे कमेंट्स के अंदर लिखने की आपको पसंद क्यों नहीं आया या क्या कमी रही। उस नेक्स्ट वीडियो में मैं उस चीज़ को पूरा करने की कोशिश करूंगा। तो I think with in one और टू मिनट्स और बीस तीस रुपए में आप किसी भी मोबाइल से, किसी भी printer से आसानी से अब आप प्रिंट कर पाएंगे। फिर भी कोई समस्या हो तो आप नीचे कमेंट्स के अंदर लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियोस के अंदर या कमेंट्स के अंदर मेरी कोशिश रहेगी आप सभी के क्वेश्चंस का आंसर देने की। जो ऊपर एक स्ट्रिप दिखाई दे रही है, आई बटन आपके सामने आ रहा है राइट हैंड साइड की तरफ, उसके ऊपर क्लिक करके भी आप USB otg adapter के क्या-क्या फंक्शनैलिटी हो सकती हैं, बहुत काम की चीज़ है, वो सारी आप देख सकते हैं। So this was all about for this video. Thank you very much.